हम फिर से मौझूद हैं आपके साथ 12 वंकी का अलू का भाव लेकर तो सबसे पहले हम आपको बता देना चाहते हैं कि जिन लोगों चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और वीडियो को क्रिपया पूरा देखा करिए क्योंकि अधूरी जा यहां से खेतों से अलू खरीद रहे हैं घर से अलू खरीद रहे हैं वह भाव है क्योंकि यहां मारा बंकी में मंडी में अलू उतर नहीं रहा है तो कोई वहां ले भी नहीं जाता है मंडी और इस टोरों से भी कुछ लोग बेंच लेते हैं अपनी पर्ची बेंच लेते हैं वो भी रेट है और अलू वियापारी यहां से लदवार है यह जा रहा है बाहर जैसे की गोरकपूर बेरे वेग सक्याफ। यह लोग भी भीज रहे हैं तो ये भाव है और ये बस में भीमारों पख客 से लता शोटा लू क्राइब है उन्हों भीचाए कि आरो detect स्कॉड्य के redefal पर बड़ा अलू का ये भाव है और बारावंकी में अपकी बार फसल गडबड भी हुई है तो इस वज़े से छोटा अलू यहां निकल भी जादा रहा है तो खराब आलू कोई डिमांड नहीं और उसकी सप्लाई भी जादा है तो इस वज़े से रेट डाउन है और इसमें त सब्सक्राइब आपकी दो बोरियां भी जाएंगी 36 रुपए की बोरी और सतन लगा रहे हैं यहां पर 36 का बोरा एक जाएगा एक बोरी पर तो 72 रुपए तो आपकी ऐसे ही चले गए कुंटल पर तो बहुत घाटे का सौदा है लेकिन यह अनुमान पूरा है कि हटे भर में जो यहां की बाजार है वो थोड़ा टाइट हो जाएगी और क्योंकि अब गाउं से बहुत तेजी से उठने लगा है अलू बयापारी गाउं पहुंचकर बहुत तेजी से खरीद रहे हैं और खरीद के तुरंत लदवा ले रहे हैं और नगत पेमेंट भी कर रहे हैं तो इ इसलिए हपते दस दिन का समय लग सकता है उसमें कोई बाधा नहीं क्योंकि अच्छा खांसा अलू गाउं में है तो इसलिए जो लोग वीडियो को आधी देखके चले जाते हैं उनको पूरी जाइनकारी मिल नहीं पाती है फिर वो लोग कमेंट में लिखते हैं कि आपने आ मार्केट वगेरा वो लोग जो अनुमान बता रहे हैं वो हमारे हिसाब से बिलकुल सही बता रहे हैं क्योंकि उन्होंने एक वीडियो डाला था उस पर लिखा था कि वैपारी अलू को ढूंड रहे हैं तो वह हाल भी यहां बाराबंकी में भी होने वाला है क्योंकि जो आल स्टोर और जो गाओं में है अलू सरफ वही बिकेगा और वह बिकने के बाद वैपारी अलू यहां भी ढूंडेंगे यह तो तैह कर दो कर दो कर दो